Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं Rama kaushal. देखिए फ्रेंड, आज आपके सामने ये Cardigan लेके आई हूँ। मुझे बहुत टाइम से मेरी एक सब्सक्राइबर है, वो डिमांड कर रही थी कि आप ब्लैक Cardigan का स्टेप बाय स्टेप हमें बताइए कि आपने कैसे बनाई है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपके सामने इसको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी कि मैंने ये Cardigan कैसे बनाई है। इसका जो डिज़ाइन है फ्रेंड्स, वो मेरे चैनल पर ऑलरेडी है। अगर आपने वो नहीं देखा है तो प्लीज़ मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक दे दूंगी, तो आप वहां से जाकर उसे देख सकते हैं। मैं, तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि मैंने स्टेप बाय स्टेप ये sweater कैसे बनाई है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ सबसे पहले मैंने यहाँ फ्रंट में इसमें 68 स्टिचेस रखे हैं और ये बॉर्डर डाला है इसमें, दो उल्टे दो सीधे का। जो ये बॉर्डर है फ्रेंड्स, ये मेरे चैनल पर है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगी, आप वहां से इन फंदों को देख सकते हैं। मैंने स्टार्टिंग से ही फ्रेंड्स ये 10 नंबर की सिलाई पे बनाया है, ठीक है। और जो इसका बॉर्डर है वो दो सीधे दो उल्टे दो सीधे दो उल्टे, इस टाइप से मैंने ये पूरा 1 इंच का बॉर्डर बनाया है। और इसके ऊपर फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर, यहाँ देखिए, यहाँ सीधी और उल्टी सिलाई डाली है और वहां से मैंने ये डिजाइन शुरू कर दिया अपना। मैंने यहाँ बॉर्डर के ऊपर फ्रेंड इसमें कोई घर नहीं बढ़ाए हैं, यहाँ बॉर्डर के ऊपर आपने घर नहीं बढ़ाने हैं। इसमें, इसमें 68 मैंने, अ, जो है अपने, अ, बॉर्डर पे डाले हैं और 68 ही मैंने जो है ऊपर शुरू किए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। ये बॉर्डर बनाने के बाद फ्रेंड्स देखिए, मैंने इसमें पॉकेट बनाई है और ये जो पॉकेट बनाई है मैंने यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये पॉकेट मेरी टोटल 5.5 इंच की है। यहाँ तक आप इसको 4.5 इंच जो है जब बना लेंगे तो उसके बाद फ्रेंड्स आप इसमें 1 इंच का यहाँ बॉर्डर देंगे, तो आपका ये टोटल जो है वो 5.5 इंच हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। ये पॉकेट आपकी पूरी 5.5 इंच की बन जाएगी। उसके बाद आपने इसे बनाना है और यहाँ तक, जहां तक हम कटाई करते हैं अपने आर्म होल की, ये देखिए ये हमारी कटाई जो है यहाँ पर शुरू हो जाती है फ्रेंड्स यहाँ से। तो यहाँ तक मैंने ये 16 इंच बनाया है, बॉर्डर से लेकर यहाँ कटिंग तक फ्रेंड ये 16 इंच बनाया है। 16 इंच बनाने के बाद ये देखिए, 16 इंच बनाने के बाद फ्रेंड्स मैंने यहाँ तक, यहां से यहां तक ये 6 इंच बनाया है। 6 इंच जब हमारा, हमारी जो काट हो जाएगी यहां तक फ्रेंड्स, तो उसके बाद हमने यहाँ पे गला कटाना शुरू करना है। जब हमारा यहाँ से लेकर 16 इंच से लेकर जब हम अपनी गले की काट करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए मैंने गला बनाया है, ये देखिए ये हमने यहाँ पर 6 इंच रखना है। उसके बाद हमने इसकी गले की काट करनी है और गले की काट के बाद हमने 3 इंच और बनाना है फ्रेंड्स ये। तो हमारा ये टोटल जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक ये आपका 9 इंच शोल्डर जो है इसका वो तैयार हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद देखिए यहाँ पर ये जो गला है चार तीन दो एक, इस तरह से मैंने ये गले की कटिंग की है। ठीक है फ्रेंड्स, गले कटिंग करने के बाद मेरे यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स शोल्डर के लिए ये थर्टी फाइव स्टिचेस बचे हैं यहाँ पर। ठीक है फ्रेंड्स, और जो इसकी कटिंग है यहाँ वाली, जो हम, जो मैंने आपको सिक्सटीन इंच यहाँ तक लेंथ बताई थी, वहाँ से जब हम कटिंग करेंगे इसमें पाँच चार तीन दो एक, हर सीधी सिलाई में हमने ये काट करनी है यहाँ से। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारी ये जो मेरी टोटल इसकी लेंथ है, पूरी जो मेरी स्वेटर की लेंथ, सॉरी जो पूरी मेरी Cardigan की लेंथ है फ्रेंड्स, वो बाईस इंच है, वो बाईस इंच की है। ठीक है, तो इस फ्रेंड हम इसकी बैक साइड पे, तो बैक साइड पे मैंने यहाँ पर इसमें वन थर्टी स्टिचेस रखे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बैक साइड पे मैंने वन थर्टी स्टिचेस रखे हैं स्टार्ट से ही, एक सौ तीस घर रखे हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ एक सीधा और एक उल्टी सिलाई निकाली है और उसके बाद ये डिजाइन शुरू किया है। यहाँ से इसके ऊपर भी मैंने कोई फंदे नहीं बढ़ाए हैं फ्रेंड्स, जितने फंदे मैंने एक सौ तीस यहाँ रखे हैं उतने ही फंदे मैंने यहाँ बॉर्डर से ऊपर रखे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हम आते हैं अपनी आर्म्स पे, बाजू पे। ये जो बाजू पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने इसमें अड़तालीस घर जो है मैंने वो बॉर्डर पे लगाए हैं, दो उल्टे और दो सीधे का मैंने बॉर्डर बनाया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर फ्रेंड्स यहाँ एक इंच बनाने के बाद, ये देखिए यहाँ से मेरे एक इंच बनाने के बाद फ्रेंड्स मैंने इसके ऊपर यहाँ पर बुनाई सब करते हैं फ्रेंड्स, अपना अपना सबका तरीका होता है, लेकिन मैं यहाँ से बाजू पे भी यहाँ पर घर नहीं बढ़ाती हूँ, मैंने यहाँ पर कोई घर नहीं इसमें बढ़ाए हैं फ्रेंड्स। ठीक है, तो आप जब आपका बॉर्डर कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद आपने यहाँ पर एक सीधी और उल्टी सिलाई निकाल लेंगे आप, तो आपकी जो सीधी सिलाई आएगी उसमें आपने लास्ट में यहाँ पर जो हमारा स्टार्ट जहाँ से होता है फ्रेंड, एक घर वहाँ बढ़ाना है और एक घर लास्ट में बढ़ाना है, बस दो घर बढ़ाने हैं, बीच में इसमें कोई घर नहीं बढ़ाना है। ठीक है, और उसके बाद मैंने ये पूरी देखिए, उसके बाद मैंने यहाँ से, उसके बाद फ्रेंड्स मैंने ये जो है अपना सिलाई, अपने चार सिलाई कंप्लीट करने के बाद पांचवी सिलाई में, इसमें हर पांचवी सिलाई में मैंने इस पे घर बढ़ाए हैं, हर पाँच सिलाई में घर बढ़ाते हुए गई हूँ फ्रेंड्स मैं, और यहाँ मेरे इसमें एक सौ दस घर गए। बाकी फ्रेंड्स क्या होता है, किसी के शोल्डर पे भी डिपेंड होता है, कईयों के शोल्डर जो होते हैं वो थोड़े चौड़े होते हैं। अगर आपका शोल्डर चौड़ा है तो इसमें एक सौ दस घर रखिए, अगर आपका शोल्डर नॉर्मल है तो इसमें एक सौ पाँच और एक सौ छह या सौ घर भी फ्रेंड्स इसमें बहुत है, जो हमारे यहाँ पर टोटल घर जो है वो बचते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैंने आपको टोटल घर बता दी कि आप कितने रखोगे। उसके बाद देखिए इसकी जो यहाँ से लेकर यहाँ तक लंबाई है, जहाँ तक हम इसकी कटिंग करते हैं फ्रेंड्स, वहाँ तक इसकी जो टोटल लंबाई है फ्रेंड्स वो है साढ़े उन्नीस इंच। ठीक है, अब इसकी कटिंग जब करेंगे तो पाँच चार तीन दो ठीक है फ्रेंड्स, ये बाजू की कटिंग है, पाँच, चार, तीन, दो। उसके बाद दो दो, हर सिलाई में दो दो घटाते हुए जाएँगे और यहाँ पर हमारे आइडिया से जो मैं बताती हूँ फ्रेंड्स, वो मेरे यहाँ पर जो है वो पैंतीस या चालीस चालीस घर हमारे यहाँ पर ऊपर है, जो हमारे घर बचेंगे चालीस घर। ठीक है फ्रेंड, आपके चालीस घर बचते हैं, आपके अठतीस घर बचते हैं, आपके पैंतीस घर बचते हैं, बहुत है, इससे ज्यादा और इससे कम नहीं होने चाहिए। उसके बाद आप इसको हमने एक ही सिलाई में और एक साथ ही उसकी कटिंग करनी है, एक साथ ही वो सारे घटाने हैं। ठीक है, ये हमारी फ्रेंड्स, तो बाजू जो है मेरी वो टोटल बाजू फ्रेंड मेरी वो बाईस इंच की है, यहाँ से लेकर यहाँ तक मेरी शोल्डर की जो लंबाई है वो बाईस इंच है फ्रेंड्स। ठीक है, तो ये मेरी बाजू भी जो है वो फ्रेंड्स वो कंप्लीट है। इसके बाद आते हैं हम इस पट्टी पर। देखिए बटन पट्टी पर मैंने इसके 160 घर रखे हैं और मैंने बटन पट्टी वो ऐसे उठाई है, ये देखिए मैंने यहाँ से बटन पट्टी उठाई है, यहाँ से उठानी शुरू की है और ये देखिए ये 160 घर मैंने इसके बटन पट्टी पे रखे हैं। ये इसकी बटन पट्टी। अगर आप फ्रेंड्स इसका, अगर फ्रेंड्स आप इसकी ये कटाई भी देखना चाहते हैं कि मैंने जो अपनी बटन पट्टी है वो कैसे कटाई है, तो आप मुझे प्लीज़ comment कीजिए, मैं आपको ये वाली बटन पट्टी भी बताऊँगी कि मैंने ये कैसे, मैं इसको कैसे कटाती हूँ। और ये बहुत ही सुंदर आती है फ्रेंड्स, यहाँ से देखिए थोड़ी उठी उठी सी आती है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये बटन पट्टी आती है। ठीक है फ्रेंड्स, अब आते हैं हम अपने गले पर। बटन पट्टी बनाने के बाद हम अपना गला उठाएँगे। गले के लिए फ्रेंड्स मैंने इसमें 110 घर रखे हैं टोटल। ठीक है, बाकी फ्रेंड्स क्या होता है कि आपके हाथ के ऊपर भी डिपेंड होता है, कईयों का हाथ लूज होता है, कईयों का हाथ टाइट होता है, तो वो अपने अकॉर्डिंग जो है इसमें घर रख सकते हैं कि उन्होंने कितने घर रखने हैं। लेकिन मेरा हाथ नॉर्मल है, ना मेरा हाथ टाइट है ना मेरा हाथ लूज है, तो मैंने ये दस नंबर की सिलाई पे बनाया और मेरा जो ये Cardigan है वो बिल्कुल फिटेड बढ़िया Cardigan जो है वो बनकर, Cardigan बनकर तैयार हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, तो, तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये Cardigan स्टेप बाय स्टेप पता चल गया होगा कि मैंने कैसे बनाया है। तो फ्रेंड्स ये Cardigan मैंने स्टेप बाय स्टेप कैसे बनाया है, आपके सारे डाउट्स जो है वो क्लियर हो गए होंगे। तो फ्रेंड्स ये video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए और मुझे comment भी ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड कि आपको मेरी video कैसी लगी। तो आज की video देखने के लिए फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much friend.